के पास चाकू और जो पिस्टल है वो भी यहाँ पर देखने को मिली। फिलहाल हमें जो है मौके की नज़ाकत को देखते हुए यहाँ पर पुलिस को बुलाना पड़ा, क्योंकि हमारे ऊपर भी जो पूरा खतरा है वो था, क्योंकि वो लोग यहाँ पर हमला करने के लिए आ गए थे और हम इस कमरे में यहाँ पर बंद होकर हमने अपने आप को जो बचाने की वो कोशिश है की है। तो लोगों के द्वारा बताया जा रहा है कि जो हमला करने आया था वो इतना बड़ा चाकू जो है यहाँ पर लेकर आया था, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर। और किस तरीके से जो
पुलिस ने छुपा लिया, देखो खंजर ये रहा।
हथियार के हुआ।
ये क्या है,
एरिया देखो, ये एरिया देखो कितना हाँ, यो चिन्ना लड़कों ने।
ये चाकू लेकर आया था ये लड़का। क्या नाम है जो आरोपी अभी आया था?
कि बस पैसा चाहिए, पैसा अपनी फिर
आ रही है।
नहीं, हमने पकड़ा ही आए पांच। कितना आतंक फैल रहा है यहाँ। मेरा भाई मट्टी में सो गया, लेकिन इन्होंने जिसने दिल में उसका छुरी मारी उसको भी अभी तक अरेस्ट नहीं करा, वो खुला घूम रहा है। अब भी गैंग लेकर आया। दिखाइए इसको मीडिया के सामने, मीडिया के सामने दिखाइए इसको।
और इसने इनकी साजिश थी सारी, इसकी पुलिस वालों की मिलके नहीं है, इन्होंने मेरे बच्चों को मरवा दिया जी।
दीपू की
मुझे चाहिए अब इंसाफ।
देखिए, आपको बता दें हम यहाँ पर न्यूज़ कवर करने के लिए आए थे और एकदम से इन लोगों का ये आरोप है कि एकदम से यहाँ पर भगदड़ मच गई, अफरा तफरी मच गई। तो हम ये चीज़ समझ नहीं पा रहे थे कि यहाँ पर क्या हुआ है, लेकिन इन लोगों ने बताया कि जो आरोपी थे वो लोग यहाँ पर पहुँच गए हमला करने के लिए और उन लोगों के पास चाकू और जो पिस्टल है वो भी यहाँ पर देखने को मिली। फिलहाल हमें जो है मौके की नज़ाकत को देखते हुए यहाँ पर पुलिस को बुलाना पड़ा, क्योंकि हमारे ऊपर भी जो पूरा खतरा है वो था, क्योंकि वो लोग यहाँ पर हमला करने के लिए आ गए थे और हम इस कमरे में यहाँ पर बंद होकर हमने अपने आप को जो बचाने की वो कोशिश है की है। फिलहाल जो है पुलिस यहाँ पर आ चुकी है और अब आगे देखते हैं कि इस मामले में क्या कुछ होता है। ये क्या है,
एरिया देखो, ये एरिया देखो कितना हाँ, यो चिन्ना लड़कों ने।
ये चाकू लेकर आया था ये लड़का। क्या नाम है जो आरोपी अभी आया था?
हाँ, यही आया लड़का एरिया।
ये क्या लेकर आया अभी?
ये देखिए खंजर लेकर आया। अब तो हमारा एक गया है, अब पता नहीं किसको मारता ये चाकू लेकर आया है। देखिए चाकू तो खा लिया उन्होंने, चाकू दिखा नहीं, दिखाइए इसको मीडिया के सामने, मीडिया के सामने दिखाइए इसको।
क्या आपको बता दूं, लोगों के द्वारा बताया जा रहा है कि जो हमला करने आया था वो इतना बड़ा चाकू जो है यहाँ पर लेकर आया था, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर। और किस तरीके से जो
पुलिस ने छुपा लिया, देखो खंजर ये रहा।
हथियार के हुआ।
नहीं नहीं, ये लेकर जाओ ना। ये देखिए इन्होंने खंजर छुपा लिया है। हमारे घर पे अभी अभी ये 5-7 थे, अब 5-7 भागा, एक पकड़ा गया है। ये पिस्टल, ये 5-6 आए थे, ये लोडेड आए थे, एक खंजर ये छीन लिया। और देखो पुलिस आप छुपका रही है, ये खंजर छुपा लिया। खंजर की आप लीजिए, शूट कीजिए, लीजिए। देखो ये क्या अब भी गद्दारी कर रहे हैं ये।
नहीं नहीं, छुपाया नहीं, और यहाँ है।
बोलो मत कोई भी।
देखिए जो आया था यहाँ पर हमला करने के लिए उसे अभी जो है पुलिस यहाँ से ले जाती हुई नजर आ रही है।
नहीं, हमने पकड़ा ही आए 5-6 लड़के। सुरेंद्र खराब भी आ रहा है अभी।
आने दो, कोई बात
सर ये क्या काम है इनका इधर आने का?
तो जा माता,
इसने ये मारा है, इसने मेरे भाई को, ये उनमें से एक है।
कोई बात नहीं।
पहले बयान देगा ये, अभी नहीं जाने देंगे।
क्या किसका,
रुको, ये पहले बयान देगा।
किस चीज का?
ये बता रहा हमने कैसे मारा मेरे भाई को।
बयान अपने आप ले लेंगे।
नहीं, वो कह रहा है, वो कह रहा है ऐसे नहीं ले जा सकते आप।
क्या कह रहा है?
ये कह रहा है जैसे हम आएंगे फिर आप हमें रिहा करवा देना।
चाकू लेकर क्यों आए थे?
ये है मेरे भाई का बाप है।
अरे रुक भी जाओगे यार, पुलिस खड़ी है उसके।
छोड़ना।
पुलिस खड़ी लेके रुको, पहले बयान करवाएंगे हम।
बंद करना, बंद करना।
अरे पुलिस वाले लेके जा रहा है, ये देखो।
शूट कीजिए, जाइए आप।
कौन था ये लड़का जो अभी आया था चाकू लेकर?
जिसने मेरे भाई के देख, ये देखिए कितना आतंक फैल रहा है यहाँ। मेरा भाई मट्टी में सो गया, लेकिन इन्होंने जिसने दिल में उसके छुरी मारी उसको भी अभी तक अरेस्ट नहीं करा, वो खुला घूम रहा है। अब भी गैंग लेकर आया पिस्टल के साथ, आपने देखा उसके हाथ में आपने खंजर देखा। अब वो अभी मेरे को ऐसा फिर भाई को या मेरे बाप को मार देता, फिर हम क्या करते? ये पुलिस ने अभी कैसे आपके सामने रुमाल में खंजर छुपा रहे थे, उसको ऐसे ले गए। अभी मेरे भाई पे फिर ये मेरे पापा पे हमला कर देते, फिर क्या करते? हमें पहले का इंसाफ नहीं मिला, दूसरे काम कैसे लेते? हमें इंसाफ चाहिए।
और ये 4-5 बंदे थे, वो थे बंदूक जो लेके आए थे, और 4-5 तो भाग गए।
बंदूकें भी लेकर आए थे।
ये बंदूकें लेके आए थे 4-5 बंदे, और तो भाग गए, यही हमारे हाथ आया बस।
ये हमारी
वीरू भी था, वीरू भी आया था इसके साथ, पिस्टल थी,
ये पिस्टल थी इनके साथ।
डर है, आप बताओ इनको डर है? किसी चीज का डर नहीं है इन लोगों को, किसी चीज का डर नहीं है।
इनके दिल में इतना सा भी डर नहीं है। अगर इनका दिल में डर होता तो विशाल खुद आया था। विशाल अपनी माँ के साथ पिस्टल तमंचा लेकर वीडियो डाल रहा है, वो माँ ही कैसी होगी, दूसरे के लाल को मरवा रही है। वो आप ये देखिए, अभी 2 दिन भी सही से नहीं बीते, मेरा भाई पे क्या बीत रही होगी, वो फिर आ गए। अभी मिट्टी लगा के आए हम,
अभी मिट्टी लगा के आ रहे हैं गांव से, और उससे आने के बाद ही
आपके हम पीछे से क्या बोले, आप यहीं मौजूद थे, आपके सामने आए थे वो। हमें इंसाफ चाहिए, चलिए महेंद्रा पार्क थाने पे। उन्होंने हमसे झूठ बोला, सुरजीत अरेस्ट हो गया, लेकिन वो यहीं घूम रहा था, उसके साथ रहा था। चलिए वहीं चलिए, ये हमसे झूठ बोल रहे हैं।
सारे इकट्ठे हो के नहीं है, हमने वीडियो बनाई है कि बस पैसा चाहिए, पैसा।
सिंघम अपनी फिर।
हमें विकास भी चाहिए, सिंघम भी चाहिए, हमें सब चाहिए। देखिए हम किसी से कुछ नहीं चाहते, हमारा गया वो वापस नहीं आएगा, हमें इंसाफ चाहिए, हमें इंसाफ चाहिए।
अभी ये जिस लड़के के हाथ में चाकू था, इसका नाम सिंघम था।
इसका नाम सिंघम, सिंघम तो कांस्टेबल है।
इस लड़के का नाम क्या था?
इसका नाम सुरजीत था जिसने मेरे भाई का मर्डर करा है।
ये बाहर भी आ गया।
ये देख, अब मेरी बात सुनिए, हमें पुलिस ने कहा कि 5 लड़के अरेस्ट हो चुके हैं, तो ये क्या एक दिन में बाहर आ गया? बताइए, इसने मेरे भाई को है,
जिन लोगों का नाम बताया था पुलिस ने कि अरेस्ट हो चुका है, ये वही था
ये वही है मेन है, मेन जिसने मेरे भाई का मर्डर किया, ये मेन है। ये देखिए मेन विशाल के साथ आए थे, मैंने विशाल, ये सुरजीत के साथ था, सुरजीत ने मारे, सुरजीत के पीछे भी था।
झूठ बोला है हमसे पुलिस ने हमसे झूठ
देखिए हमें इसका नहीं पता, ये विशाल के साथ आया, वीरू के साथ, वो दोनों यहाँ आए। ये देखो कितने बड़े गैंगस्टर, ये बदमाश, ये स्मैक बेचने वाले। हमें इंसाफ चाहिए, इंसाफ चाहिए। हमारी Jahangirpuri में 3 मर्डर हो चुके हैं। इन्होंने पहले संतोष को मारा, फिर चतुर को मारा, अब तीसरा मेरे भाई का टारगेट कर दिया, उसको पीछे इस सबको मारा, इन्होंने 3 को मार दिया, मौत के घाट उतार दिया हमारे छोटे छोटे बच्चों को। और मेरे एक भाई का चाकू मारा, उसको मरने की हालत में कर दिया था, उसको 6 महीने में वो अपने पैरों पे खड़ा हुआ है। और दीपांशु था, उसके चाकू मारे इन्होंने, वो टांगों से आज भी डिफेक्ट चलता है। जुम्मन के चाकू मारे इन्होंने, इतने लोगों के इन्होंने चाकू मारे हैं, ये तब भी बाहर है।
और ये तब भी बाहर है।
ये देखिए हमारा दिल, अभी हम चाहते जैसे कितनी पब्लिक थी, जैसे हमारा मरा हम मार सकते थे, लेकिन हमने क्या कहा, हम कानून से आगे नहीं बढ़ेंगे, कानून इन्हें सजा देगा। फिर भी हमने उसको रखा, पुलिस को बुलाया, विशाल भाग गया इतनी देर में। हमें विशाल को अरेस्ट, वीरू विशाल सब चाहिए। अभी हम अपने भाई को मिट्टी देके आके खड़े ही हुए हैं, इनको फिर किसी ने खबर दे दी, हम बिल्कुल अभी आए, तो ये फिर आ गए तमंचे लेके, छुरी चाकू लेके। ये देखिए टिकट हमारे ट्रेन के, हम सब अभी आए, पूरा परिवार सब। ऐसे तो हमारी जान को खतरा है। ये टिकट देखिए, हम बिल्कुल अभी आए।
कि जब थाने में लेके गए थे मेरे बच्चे को तो चौकी में क्या मतलब था लाने का? हमें फोन करके इत्तला करते कि हमने तुम्हारे बच्चे को छोड़ दिया है, तो हम लेने जाते बच्चे को अपना वो खाना खिलाने गए कि मेरा बच्चा कहाँ है, तो उनसे कह दिया तुम्हारे बच्चे को छोड़ दिया। वहाँ लेके गए चौकी, उसमें बुथ पे लेके नहीं गए चौकी, जो जे ब्लाक की चौकी, हमारी चौकी पड़ती है ये I block की, तो जे ब्लाक में क्या मतलब था ले जाने का? इनकी साजिश थी विशाल की, और क्या नाम है इसका, बीरू की, करण की, और इसने इनकी साजिश थी सारी, इसकी पुलिस वालों की मिलके नहीं इन्होंने मेरे बच्चों को मरवा दिया जी।
वीरू की, करंट, दीपू की,
मुझे चाहिए अब इंसाफ, पकड़ा जाना चाहिए विशाल, बीरू पकड़ा जाना चाहिए, करंट पकड़ा जाना चाहिए।
अभी ये तीनों गिरफ्तार नहीं हुए हैं?
नहीं
क्या इन लोगों के नाम FIR में लिखवाए आप लोगों ने?
जी हाँ, मैंने लिखवाए। मैन
और
पुलिस क्या एक्शन ले रही है?
मुद्दा है विशाल, विशाल दीपू, मैन मुद्दा दीपा विशाल
स्मैक बिकता है उसका, स्मैक बेचता है वो बदमाश है यहाँ का, बच्चों को भेज भेज के काम करवाता है।
मैन जो है ना वो है विशाल, दीपू और बीरू और करंट, ये है 4 बंदे।
और अभी जो 5 पकड़े जाने की खबर आई है वो कौन है?
वो 5 बच्चों को जिसमें ये बताया कि ये मुलजिम है, पर मुलजिम जो है ना वो है वो विशाल की असली जो मेन मुद्दा है ना वो है विशाल, बीरू, करंट और दीपू।
ये कौन है जिनकी आप तस्वीरें दिखा रहे हैं?
वो बीरू की माँ है, देखो ये बीरू की माँ है जी। इस हाथ से इस तरह से ये हथियार लेके घूमती है इनकी लेडीज भी, देख सकते हो आप।
ये एक हाँ वीडियो देखो, वीडियो देखो, गाड़ियों पे पुलिस वाले भी है, देखो गाड़ी पे वीडियो दिखाइए उनको जरा।
ये लो,
और मौके पे पुलिस को बुलाया, मौके पे पुलिस को बुलाया तो पुलिस भाग गई वहां से, गाड़ी अपनी छोड़कर ऐसी भाग गई ना, उसको हॉस्पिटल ले गए हमारे बच्चे को, कुछ भी नहीं करा पुलिस ने, मौके पे भाग गई।
मुझे ना मोदी जी से इंसाफ चाहिए, मुझे, मैं मोदी जी तक पहुंचना चाहती हूँ, अपनी बात उन तक पहुंचवाना चाहती हूँ मैं।
उसका
मुझे इंसाफ चाहिए उनसे। मैं देखती हूँ कि ये क्या करते हैं मेरे लिए।
अगर मौके पे पुलिस वाले हमारे बच्चे को हॉस्पिटल ले जाते हैं तो शायद वो आज हमारे बीच में होता, लेकिन पुलिस वाले गाड़ी छोड़कर गाड़ी भी नहीं देते, भाग गए, नहीं लेकर गए।
पर
उसका इतना वहाँ सब खून बह गया। सिर्फ वो कह के ये मरा कि मुझे झुग्गी वालों ने, ये सुरजीत वगैरह था, इन्होंने मुझे मार दिया, वीरू विशाल ने इतना कहा उनने, और मेरे भाई के हाथों में दम तोड़ दिया, मुझे मार दिया।
उसके सारे कि भैया मुझे मरवा दिया इन्होंने झुग्गी वालों से। अपने भैया से मस्जिद में से नमाज पढ़ के आ रहा था, उन्हें कि फौजिल क्या बात हो भैया, कि भैया मुझे इन्होंने मार दिया, मुझे विशाल ने मार दिया मुझे।
विशाल कुछ नहीं कर रहा, वो पुलिस को 1 लाख रुपए महीना देता है, वो स्मैक बेचता है, उसकी तस्करी करता है। वो बहुत बड़ा बदमाश है और वो बच्चों से काम करवाता है।
अब बच्चों से 14-14
2 मर्डर हो चुके हैं उसके, संतोष का हो चुका है मर्डर और चतुर का, तीसरा ये हमारा भाई चला गया। हमें इंसाफ चाहिए।
छोटे छोटे बच्चों से वो मर्डर करवाता है, वो मास्टरमाइंड वो बचा रहता है, पुलिस को हफ्ता देता है, वो पुलिस एक्शन नहीं लेती उसके खिलाफ। कितनी भी कोशिश कर ले गरीब इंसान, उसके खिलाफ कोई एक्शन नहीं उठाया जाता जी। आप कहीं भी उसका रिकॉर्ड पता कर लीजिए, इतना गंदा रिकॉर्ड है उसका बहुत।
वो बच्चों से काम करवा के अंडरग्राउंड हो जाता है, इसलिए पुलिस भी उसकी कुछ नहीं करती। पुलिस जो SHO वो उसका कुछ रिलेशन में है, इसलिए मामा है उसका, कुछ नहीं करता कोई भी।
अच्छा ये बताएं, ये जो पूरा वाकया है ये कौन सी तारीख का है?
वो चले गया, ये SHO साहब है यहाँ के, पुलिस है, ये सही है।
ये मंगलवार के करीब 9 तारीख 9:30 नहीं,
अभी एक बात मुझे बताएं, खबर सुनने में ये आई थी कि आपके बेटे ने एक वीडियो बनाकर इंस्टाग्राम पे वायरल कर दिया, जिसकी वजह से उन नाबालिग लड़कों ने जिन्होंने कत्ल किया है,
जी
वो सब फेक है, वो सब फेक है।
इस वजह से किया है। क्या इस बात में सच्चाई है?
नहीं मैम, कुछ भी सच्चाई नहीं इसमें।
सब फेक है जी, ये सब कुछ फेक है।
अगर ऐसा कुछ होता तो हमारे भाई की भी तो वीडियो पोस्ट होती हुई दिखती, वो क्यों नहीं दिखी? अगर वो पोस्ट करता तो इंस्टाग्राम पे उसकी भी तो आती। ये सब फेक है। अगर ये सच होती तो लाओ हमें दिखाओ जो उसने वीडियो पोस्ट करी है।
गरीब इंसानों को सिर्फ फंसाया जा रहा है जी।
हमें सताया जा रहा है, फंसाया जा रहा है हमें।
हम बहुत गरीब इंसान हैं, हमें फंसाया जा रहा है, हमें हमारे बच्चों को भी मरवा दिया और हमारे खिलाफ एक्शन नहीं ले पा रहे कोई भी। हम यही चाहते हैं कि हमें इंसाफ मिलना चाहिए, हमें हम यही चाह रहे हैं।
विशाल अरेस्ट होना चाहिए, वीरू, विशाल, वीरू, ये सब अरेस्ट होने चाहिए।
जब पुलिस इस पे मोहर लगाती है सच्चाई पे, तो फिर रिपोर्ट जो है दूसरी क्यों देते हैं पेपर में या न्यूज में?
ये विशाल
ये पुलिस ने मोहर लगाई है, पुलिस का ही साइन है ये। फिर ये बताओ ये सही है या वो सही है जिस पे मतलब साइन मार रही है पुलिस अपने?
अच्छा, मुझे ये बताएं कि आपके बेटे का जो कत्ल करवाया गया है उसके पीछे क्या कोई साजिश है, कोई
धमकी भी दे रहा है जी। सुनिए मेरी बात आप।
ये पुलिस का हाथ है, पुलिस है जी।
दुश्मनी है?
विकास ने बोला था कि मैंने Jahangirpuri में आने के लिए 30 लाख रुपए खर्च करे तो वो मैं तुमसे ही तो वसूलूंगा, मुझे वो तुमसे ही वसूलने हैं 30 लाख रुपए।
विकास 30 लाख रुपए लेके आया हूँ
ऐसे धीरे धीरे करके कभी उनके मुंह लग गया था, कभी कितने ले जा रहे, कभी कितने, ऐसे करते थे वो।
आपके घर से पैसे ले जाते थे?
हमारे घर से लिए थे उसने 20,000।
तो मैं बता नहीं रहा बेटे, 20 लिए उसने, मैंने खाली मेरा बच्चा मासूम है, रात को क्या करें, मैं 20,000 दे दिए,
हाँ,
अच्छा, आप लोगों ने जो एफआईआर दर्ज करवाई उस पर क्या कार्रवाई हुई है अब तक?
कुछ नहीं हुई जी। सिर्फ आइयो का नाम बताइए बुरा, अली है शायद, पढ़ के बता शायद इजाज अली है शायद,
आईओ कौन है आपके केस के?
मैम जी मुझे ना बेटा, मुझे अपने बच्चों के लिए वो चाहिए, बच्चों के लिए ये कह रहे हैं कि अभी तो एक को मारा है, अभी देखना आगे आगे हम क्या करते हैं।
देखो इसमें देख लो।
किसने कहा ये आपको?
ये वही धमकी दे रहे हैं, वही वही झुग्गी वाले विशाल विशाल बीरू यही धमकी दे रहे हैं।
ये उन्होंने
यही
इंस्टाग्राम पे वीडियो अपलोड कर रहे हैं।
मैं ये जानना चाह रही हूँ, रुकिए मेरी बात सुनिए, मैं ये जानना चाह रही हूँ कि ये जो पूरा मामला शुरू हुआ है कहीं से तो हुआ होगा, इसकी जड़ क्या है, लड़ाई झगड़े की क्या क्या वजह है?
जो हो रहा था, जो शादी में हो रहा था प्रोग्राम, मैंने आपको बताया था पहले, तो वही वाली बात है।
वो ये चाहते हैं कि हम मतलब वो ये चाहते हैं कि हम ना पूरी इन पे I block पे पूरी अपनी दहशत फैला के रखें, अपना कंट्रोल इन लोगों पे सब पे फैला के रखें। उनका जब दिल करता है जब आ जाते हैं, जब ही आतंक फैला के चले जाते हैं जी।
आए दिन तोड़ फोड़ कर जाते हैं। आके आप वीडियो देखिए यूट्यूब पे, आए दिन आते हैं, तोड़ फोड़ करते हैं हमारी गली में और चले जाते हैं। जो मेरा भाई था उसका कोई रोल नहीं था, वो बिल्कुल शरीफ बच्चा, वो ट्यूशन जाता था, वो पढ़ने वाला था, वो किसी से फालतू बोलता भी नहीं था।
ये विशाल, वीरू, करंट और ये लड़का और छोटे छोटे लड़के थे, ये सारे गलियों से भाग गए। हम चाहते हैं ये पुलिस जो यहाँ अपना टाइम बर्बाद कर रही है, ये उन्हें पकड़े जाके। ये इन्होंने मरवा दिया। इन्होंने पहले उस जो जैसे ये भागे ना, इस लड़के के हाथ में एक रह गया और तमंचे वगैरह ये सब कुछ लोडेड थे। इन्हें जैसे ही हम यहाँ आए, इन्हें कैसे भनक चढ़ गई, एकदम आ गई। ये हमारे आते ही हमें 5 मिनट भी नहीं हुए, आप लोगों के सामने हम आए जस्ट, और ये देखिए अभी ऐसा हो गया। बताइए अब हम चाहते हैं विशाल, वीरू, करंट ये सारे अरेस्ट होने चाहिए।
देखिए, आप लोगों के सामने है यहाँ पर कि हम यहाँ पर एक न्यूज़ कवर करने के लिए आए थे, लेकिन जो हालात है वो यहाँ पर एकदम से बिगड़ गए। एक शख्स यहाँ, एक लड़का यहाँ पर आता है और उसके हाथ में एक चाकू होता है। इसके अलावा ये लोग बता रहे हैं कि कुछ लोग और भी आते हैं जिनके हाथों में पिस्टल होती है जो कि पूरी तरह से लोड होती है। और एकदम से जो माहौल है आप देख सकते हो किस तरीके का बदल गया। यहाँ पर हम नॉर्मल एक न्यूज़ कवर करने आए थे, लेकिन अचानक से एक व्यक्ति आ जाता है यहाँ पर हमला करने के मकसद से। इसके अलावा एक नहीं, उसके साथ कुछ और लोग भी होते हैं जो कि यहाँ पर पिस्टल लेकर आ जाते हैं हमला करने के मकसद से, और इसी वजह से ये कुछ माहौल अभी देखने को मिल रहा है। परिवार का सीधे तौर पर आरोप है कि पुलिस ने इस मामले पर ठीक तरीके से जो कार्रवाई है वो नहीं की है। आरोपी जो है खुलेआम घूम रहे हैं। महज 2 दिन के भीतर यहाँ पर आरोपियों के हौसले इतने बुलंद हैं कि अभी 2 दिन नहीं हुए इस मर्डर को और इन्हीं की गली में आकर पिस्टल लाई जा रही है, चाकू लाए जा रहे हैं और इनके जो दूसरे भाई हैं उन पर हमला किया जा रहा है।
इस लड़के का नाम हिमांशु है, हिमांशु।
यहाँ पर ये यहाँ पर हैरान कर रहा है कि Jahangirpuri की जो तस्वीरें हैं वो आप देखिए कि यहाँ पर हमें खुद इस तरीके का फील हुआ कि हमारे साथ भी कुछ भी यहाँ पर हो सकता है। आपने कई बार खबरें सुनी होंगी Jahangirpuri में, चाहे बात हो स्मैक की या अवैध कामों की, लेकिन इस तरीके का जो मामला है वो मैंने यहाँ पर पहली बार देखा है कि हम यहाँ पर कोई न्यूज़ कवर करने आए हैं और उसी दौरान यहाँ पर हमला हो जाता है इस तरीके से। वो तो शुक्र है आसपास के लोगों ने उस व्यक्ति को पकड़ लिया और जो मामला अभी है यहाँ पर कोई अनहोनी देखने को नहीं मिली है। बहरहाल इस तरीके का मामला क्या आपने पहले देखा है? और अगर आप Jahangirpuri में रहते हैं या आपका कोई रिलेटिव रहता है, कोई ऐसा मामला जहाँ पर पुलिस काम न करे या कुछ भी है, तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। दिल्ली से कैमरा पर्सन जगजीत सिंह के साथ मैं आफरीन खान।
अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। इसके साथ ही हमारे चैनल तेज तर्रार को जरूर सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, जिससे दिल्ली से जुड़ी तमाम खबरों की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे।